नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका Education Job Line पर दोस्तों आज हम बात करेंगे कि Read Level Second की Waiting List कब आएगी और यह कितना नीचे गिर सकती है Subject Why जम बात करेंगे कि किस Subject की Waiting List कितना नीचे गिर सकती है और क्यों गिर सकती है लेकिन इससे पहले दोस्तों यदि आपने भी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप वीडियो के नीचे आ रहे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजे और साथ में इस गंटिक आइकन को जरूर दबा दीजे जिससे आपको हमारे आने वाले सभी वीडियो और गोर्मेंट जोप्स की सभी अपडेट आपको तुरंत प्राप्त हो सके साथ ही दोस्तों आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप को भी जोइन कर सकते हैं और कोई भी समस्या उने पर वहां हमसे आप पूछ सकते हैं हमने हमारे टेलिग्राम ग्रूप का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो वहां से आप इसे सिधा जोइन कर सकते हैं इसके लावा दोस्तों आप हमारी ओपिशल वेबसाइट educationjoblain.com को भी विजिट कर सकते हैं दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यह बता दूँ कि कुछ अब्यारती यह कह रही है कि rate level second की cut-off बहुत जादा गई है और इसका विरोध हो रहा है और cut-off दुबारा आएगी तो इसमें हम आपको साब साब बता देते हैं कि rate level second की cut-off दुबारा जारी नहीं होगी जो जारी हो चुकी है वही रहेगी लेकिन इसकी waiting list जरूर आएगी और यह 2-3% नीचे गिरेगी इसकी waiting list आपको अक्टुमबर में देखने को मिल जाएगी और इसकी 2-3 waiting list जारी हो सकती है क्योंकि जिन लोगों की joining हो चुकी थी उन्होंने भी अपना home district के लिए form भरा है साथ ही कई अब ब्यरती ऐसे भी है जिन्होंने दो subject से form भरा और दोनुमें selection हुआ है और इसके अलावा math science में तो कुछ अब ब्यरती ऐसे हैं जिन्होंने इसमें भी form भरा है तो कि अभी तक उनकी पिछली भरती कोट में चल रही है अब हम सबसे पहले देख लेते हैं फटाबट कि किस subject के अंदर कितनी cutoff गिरने के चांस हैं तो सबसे पहले हम math science के बात करेंगे इसमें आप cutoff 2-3% गिर सकती है English में आपके 1-2% तक गिर सकती है SST में सबसे कम गिरेगी 0.25% तक गिरेगी Sanskrit में आपके 0.50% तक गिर सकती है और Hindi में आपके 1% तक cutoff गिर सकती है Rate Level 2 में फिलाल जोइनिंग स्टार्ट हो गई है और October के last तक आपकी waiting list निकाल दी जाएगी इसके लबाद दोस्तों आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें comment कर सकते हैं या Telegram के माध्यम से हमी जोइन कर सकते हैं धन्यवाद दोस्तों